हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ banarasi silk saree। यह बहुत ही प्यारी silk saree है और बनारसी लुक देती है। इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है। तो मैं आज आपको आ, इसकी ड्रैपिंग करके बताऊंगी। वही फर्स्ट स्टेप कंप्लीट करा। फर्स्ट स्टेप मैंने बहुत ही नीट एंड क्लीन से और अच्छे से फिटिंग देते हुए कंप्लीट करा है। फिर मैंने इसको पल्लू लिया है। पल्लू लेने के बाद प्लेट्स बनाई। प्लेट्स बना के मैंने क्या करा, इसको अपनी ना राउंड तरीके से घुमाकर लेफ़्ट हैंड से पकड़ के और राइट हैंड से इसको मैंने अरेंज करा है इस तरीके से धीरे धीरे। इस तरीके से मैंने सारी प्लेट्सों को छोटी छोटी प्लेट्स बनाई है। बॉर्डर जितना है, हालांकि बॉर्डर तो काफ़ी चौड़ा है, लेकिन मैंने चौड़ी नहीं बनाई ताकि इससे ना चौड़ी बनाऊंगी तो इससे ना मेरा लुक ना काफ़ी फैटी लगेगा। इस वजह से मैंने इसका जो बॉर्डर है ना बहुत ही छोटा लेकर और उसको प्लेट्स को अरेंज करके फिर मैंने लेफ़्ट हैंड शोल्डर पर रखकर इसकी पिनअप लगा ली है। पहले मेरे से पिन नहीं लगती थी क्योंकि मैं थोड़ी सी हेल्दी थी, लेकिन अब मैं थोड़ा फैट कम हुआ है तो इसकी वजह से मैं अपने आप से पिन लगा सकती हूँ। अब मैं क्या करूँगी, साइड फिटिंग बनाऊँगी। साइड फिटिंग का बनाने के लिए देखिए जितनी भी साड़ी को मैंने साड़ी ली उसको स्ट्रेस करने के बाद और अपनी कमर पर आ, पूरी तरीके से मतलब लूज़ नहीं रहनी चाहिए और उसको लेकर मैंने पिनअप से टक कर दिया। पिनअप से टक करने के बाद मैंने थोड़ा सा हैंड लगाया नीचे टमी पर और फिर उससे ना लगाकर फिर छोटी छोटी प्लेट्स बनाई। प्लेट्स को मैंने ना अरेंज करते हुए फिर इसको मैं क्या करूँगी, टक कर दूँगी। इससे क्या होगा, हमारी जो भी प्लेट्स है ना वो निकल के आ जाएंगी और अच्छे से अरेंज कर दूँगी और एज it is ही बनी रहेंगी। टक करने से कभी भी ख़राब नहीं, आप कभी ना बिना पिन के टक करिए फिर अरेंज करके देखिए। अब देखिए मैं लोअर प्लेट्स बनाऊंगी। पहले मैंने लोअर प्लेट्स को लेफ़्ट हैंड साइड की अपने ना साइड में नाप लिया, उस उस जगह को पकड़कर मैंने उसको प्लेट्स बनाना स्टार्ट करी। इससे अगर आप प्लेट्स ऐसे प्लेट्स बनाएंगे ना तो आपके प्लेट्स में ना तो एक्स्ट्रा फैब्रिक बचेगा और बहुत ना ही आपको फर्स्ट प्लेट्स को अरेंज करनी पड़ेगी। बिल्कुल अच्छे तरीके से और चौड़ी चौड़ी प्लेट्स बनाई है मैंने, उसको अरेंज करूँगी। देखिए सबसे पहले मैंने क्या करा, सारी प्लेट्सों को इकट्ठा करके और इसको three two one by two में डिवाइड करते हुए और अरेंज करते हुए उसको प्रेसिंग कर दिया। सारी प्लेट्स को इकट्ठा करके प्रेस कर लिया। देखिए अभी फिर मैंने इसका जो फैब्रिक है ना वो ऐसा ही है, इसकी वजह से देखिए मेरी साइड से भी थोड़ा ऊंची हो गई है साड़ी। और इससे क्या करूँगी मैं ना, इसको अभी तो मैं टक कर लूँगी, ठीक है। फिर टक करने के बाद और इसको मैं ना सारी प्लेट्सों को इकट्ठा करूँगी और इसमें क्या करूँगी मैं पिन लगा दूँगी। फ़िलहाल अभी फ़िलहाल के लिए मैं पिन लगा दूँगी ताकि ये प्रेसिंग के वजह से पिन से अरेंज हो जाए। मैंने इसमें पिन लगा ली। अब पूरी साड़ी सेट करने के बाद मैं इस पिन को खोल दूँगी।
तो जो भी साइड प्लेट थी उसको धीरे धीरे अरेंज करते हुए और जो भी शोल्डर प्लेट्स हैं उसको भी मैं ठीक से अच्छी तरीके से मैनेज कर लूँगी। देखिए, ये मेरी साइड फिटिंग है। अब मैंने शोल्डर प्लेट्स जो भी है उसको अच्छे से अरेंज कर लिया है। अब जो बैक पल्लू है ना, वो फैला फैला मैशी मैशी रहता है ना, उसको एक एक प्लेट्स को सेट करते हुए और थोड़ा सा स्ट्रेस करते हुए खींचते हुए उसको मैं सेट कर दूँगी। इस तरीके से मेरी पूरा जो पल्लू है और मेरा शोल्डर्स है वो भी अरेंज हो जाएगा आराम से। देखिए, ये है मेरी पूरी sareedrapping। अब देखिए बैक भी साइड में आपको दिखाती हूँ। अब मैं लास्ट में पता है क्या करूँगी, इसकी जो पिन लगी है ना उसको मैं खोल दूँगी और ये पूरा आराम से मेरी पूरी sareedrapping हो और आराम से हो जाती है, दिक्कत नहीं आती है। आपको कैसी लगी मेरी ये sareedrapping? अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। यह है मेरी पूरी sareedrapping। देखिए ये पूरी तरीके से अरेंज कर ली। अब मैं इसको ना पिन, मैंने इसकी पिन खोल दी है। देखिए ये पूरी इस तरीके से अरेंज हो गई, अब परेशानी नहीं होगी। Thank you.